हेलो एबरीबन, वेलकम बैक टो मैं चैनल किर्थप्राप बलागर और गैस कैसे हो आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे तो पहले तो मेरी ओर से सबी को हैपी करवाचाथ, क्योंकि आज है करवाचाथ, तो आज का बलाग भी करवाचाथ पे होने जा रहा है तो मैं आपको दिखाऊंगे कि मैंने करवाचाथ कैसे सेलिब्रेट किया, क्योंकि हरे एक स्टेट के, हरे एक प्लेस के अलग लग रिती रिवाज होते हैं, मैं सीख फैमिली से बलाग करती हूँ, मेबी आप सब से मेरे अलग रिती रिवाज होते होंगे, तो प्लीज आप ब व्यूडियो कैसी लगी तो चलिए आज का ब्लाग हम करते हैं स्टार्ट तो पहले मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने आज क्या बनाया है तो सुबह के बाद चुके हैं अभी टाइम हुए सुबह का साड़े पांच तो सुबह चार बज़े उठ की थी मैं अब मैं अपने में हमने पानी पी लेना सारा दिन पानी नहीं पीना होता और कुछ भी मिठा जैसे सर्गी बोलते हैं हमारे पंजाब में हम सर्गी खाते हैं जैसे कोई प्रशाद पूरी खा लेता है सेविया खाले या आप कुछ भी ब्रेकफास्ट में प्रांठा सबजी रोटी कुछ भी अब हम ज़्यादा बतें ना करते हुए आज का ब्लॉग करते हैं स्टार्ट मैं बना रही हूँ करबा चाथ स्पेशल डिस सेविया तो मैंने देसी घी में इनको भून लिया है अच्छे से अब इसमें मैं मिल्क एड कर दूँगी मिल्क एड करने के बाद थोड़ी दिर पकाएंगे फिर मैं इसमें ड्राइफ रूट एड कर दूँगी तो थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें चीनी एड कर देंगे शुगर देखिए चीनी एड करके अब थोड़ी सी दिर हमें की सारी त्यारी हो चुकी है यहां पे मैं आपको अखरोट दिखा रही थी यह किर्थी के फेवरेट है इसके पापा इसके लिए काफी सारे लेके आये थे तो इस साइड पे है हमारी पूजा की थाली यहां पे फुलियां है और खिलाने जैसे होते हैं पेठा है एपल फूट सारी मेरी पूजा की थाली रैडी थी तो ये है हमारा करवा तो मैंने ये छोटा सा करवा लिया था मुझे इसकी डेकोरेशन बहुत अच्छी लगी तो मैंने स्टील का इस बजा से नहीं लेहा सेट वो वाला क्योंकि मैं हर एक साल नियू ही यूज करती हूँ पुराने वाला हमारे नहीं यूज करते फ्रेंड्स अब शाम के तीन बच चुके थे तो मैं रैडी होगी थी शाम को मैंने साडी डाली थी अब हम मत्था टेक रहे हैं और भोग लगा रहे थे देखे मैं कीर्त और प्रव मत्था टेक रहे थे बहन से बहुत प्रेम करते थे उन्हें अपनी बहन का भूग से वाकुल चैरब देख बहुत दुख हुआ सावकार के बेटे नगर के बाहर चले गए और वहाँ एक पेड़ पर चड़कर अगनी जला दी घर वापिस आकर उन्होंने अपनी बहन से कहा देखो बहन चांद निकलाया है अब तुम अर्ग दे कर भोजन ग्रहन करो सावकार की बेटी ने अपनी भावियों से कहा देखो चांद निकलाया है तुम लोग भी अर्ग दे कर भोजन कर लो ननद की बात सुनकर भावियों ने कहा बहन अभी चांद नहीं निकला है तुम्हारे भाई धोके से अगली जला कर उसके प्रकास को चांद के रूप में तुम्हें दिखा रहे हैं सावकार की बेटी अपनी भावियों की बात को अंसुनी करते हुए भाईयों द्वारा दिखाए गए चांद को अर्ग देकर भोजन कर लिया इस परकार करवा चोत का व्रत भ्रंग करने के कारण विग्न हर्ता श्री गणेश सावकार की लड़की पर अपरसन हो गए गणेश जी की अपरसनता के कारण उस लड़की का प्तती बिमार पढ़ गया और घर में बचा हुआ सारा धन उसकी बिमारी में लग गया सावकार की बेटी को जब अपने कियोए दोशों का पता लगा तो उसे बहुत पस्चा ताप हुआ उसने गणेश जी से शमा प्रातना की और फिर विधी से विधी पूर्वक चतुर्थी का व्रत शुरू कर दिया उसने उपस्ते सभी लोगों का शर्धा नुसार आदर किया और तद उत्प्रांत उनसे आश्रवाद ग्रहन किया इस परकार उस लड़की के शर्धा भक्ती को देकर एक दंत भगवांशी गनेश जी उस पर प्रसन हो गए और उसके पती को जीवनदान परदान किया उसे सभी परकार के रोगों से मुक्त करके धन, संपत्ती और वैबव से युक्त कर दिया तरवाद चोत माता की जैन अब मैं डिनर की त्यारी कर रही थी, डिनर में मैंने पनीर की सबजी बनाई थी शाही पनीर की सबजी बहुती टेस्टी बनी थी और गाईज अब चांद निकल गया था, तो यहाँ पे मैंने दिया जला लिया अर्शनी में तो मैं चांद देख रही थी, बट इतने सालों में फर्स्ट टाइम हुआ कि हमें चांद नहीं दिखा, बादलों में शुप गया था हमारे चंडी गड में बहुत ही बारिश हुई थी, तो अब मैं चांद को पानी दे रही थी, तो पूजा यहाँ पे मैंने संपन कर ली थी तो गाईज अब शाम को बरत खोलने के बाद हम आ गए थे गविंत डैरी पे, यहाँ पे बन रहे थे गर्मा गर्म स्मोसे भी, स्मोसे हमारे घर में सब के ही फेवरेट है, वो भी गर्मा गर्मा और फ्रेश मिल जाएं, फिर तो बात ही अलग है यह मेरे आंटी जी है, हमारा बहुत प्यार करते हैं यह, और अगर आप मेरे चैनल पे नियों नहीं हो, अभी तक आपने चैनल उसको सब नहीं किया, प्लीज गाईज सब कर देना, और कमेंट करके जुरूर बताना कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी, थिंक यह सो मच पर वाचिंग, बाई बाई